जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ 24 मार्च होलिका दहन में केवल ये सात चीज़ माता काली के नाम लेके डाल दें, सारे रास्ते आप लोगों के खुद खुल जाएंगे जब आप ये महा उपाय होली के दिन करेंगे। जी हाँ भक्तों, आज मैं आपको कुछ नहीं बताने वाली, सिंपल सा एक उपाय बताने जा रही हूँ जो केवल तब किया जाता है जब होली हो या फिर दिवाली हो, मतलब बड़े-बड़े जो फेस्टिवल होते हैं तब इन उपायों का कार्य करना चाहिए। तो मैं जो आपको इस वीडियो के माध्यम से कार्य बताने जा रही हूँ, ये कार्य ऐसा है कि आप लोगों को सिर्फ होली वाले दिन ही करना है। जैसे कि 24 मार्च की छोटी होली है, होलिका दहन है और 25 की रंग वाली होली है। तो आपको इसे 25 को नहीं करना है, इसको आपको 24 मार्च को होलिका दहन वाले जिस दिन होली जलेगी उस दिन आप लोगों को ये उपाय गुप्त तरीके से चुपचाप से करना है। अब जैसे ही मान लो आप ये उपाय गुप्त तरीके से करेंगे तो आपके जो घर के सब रास्ते हैं वो खुद खुलेंगे। समझ रहे हैं आप? आपके घर में कितनी भी दिक्कत परेशानी कुछ भी कर्जा वर्जा जो भी कुछ आपके ऊपर है तो आप इन चीज़ों से एक मिनट में सिर्फ छुटकारा पा सकते हैं इस महा उपाय को होलिका दहन वाले दिन करने से। तो चलिए भक्तों, मैं आप सभी को पूरी जानकारी के साथ ही इस वीडियो में बताऊंगी, पर बताने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे करना चाहती हूँ। अगर आप लोग Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना, बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुँचे। तो अधिकतर करके कुछ ऐसे भक्त हैं माता काली के और अन्य देवी देवता के, जिन लोगों के घर के रास्ते सभी बंद हुए पड़े हैं, कोई भी मतलब घर में कभी शुभ काम होता ही नहीं है। करते तो बहुत बहुत कुछ हैं, सोचते भी बहुत कुछ हैं कि हाँ ये करेंगे वो करेंगे, लेकिन जब समय आता है तो कुछ भी नहीं कर पाते। कोशिश करते हैं, कोशिश भी हार जाती है। तो आपको कुछ नहीं करना, 24 मार्च को होलिका दहन वाले दिन केवल सात चीज़ें मैं बताऊंगी जिनका आप लोगों को इस्तेमाल करना है और माँ काली का नाम लेके, बाबा भोलेनाथ का नाम लेके आपको होली के अंदर इसे डाल देना है। यानी जब होली जलेगी तब ही आपको ये कार्य गुप्त तरीके से करना पड़ेगा। तो चलिए मैं आपको बता देती हूँ, ध्यान से सुने, वीडियो को लास्ट तक देखें तभी आप लोगों की समझ में आएगा, वरना आपकी समझ में कुछ भी नहीं आएगा अगर आप वीडियो को काट के देखोगे तो। पहली चीज़ आपको थोड़े से मखाने ले लेने, ठीक है। दूसरी चीज़ आपको एक सूखा गोला ले लेना है।
तीसरी चीज़ आपको एक रोटी लेनी है फ्रेश आटे की बना के अपने हाथ से, फ्रेश आटे की मतलब जो ताज़ा आटा हो उसकी एक रोटी बनाए छोटी सी। चौथी चीज़ आपको थोड़ा सा एक गुड़ का डला ले लेना है और पांचवी चीज़ आप लोगों को हल्दी का एक टुकड़ा ले लेना है और छठवीं चीज़ आप लोगों को पांच हरी इलायची ले लेनी है और सातवीं चीज़ आप लोगों को लाल सिंदूर ले लेना है, ठीक है। ये सात चीज़ें हैं जो आपको सामने स्क्रीन पे भी दिख रही हैं, इन्हीं का आपको इस्तेमाल करना है और अपने घर के सभी रास्तों को खोलना है। तो कुछ नहीं करना है, चाहे आप आपका गुरु हो ना हो, कोई हो या ना हो, सिर्फ आपको ये उपाय करना है। इसी उपाय से आपके घर के सभी रास्ते खुल जाएंगे, आपके घर में कभी पैसों की कमी नहीं होएगी, जीवन भर आप खुशी खुशी हमेशा रहोगे। जो मांगोगे माँ काली से, अन्य देवी देवता से, भगवान से, वही चीज़ आपको प्राप्त होने लगेगी धीरे धीरे करके। तो आपको करना क्या है, जो मखाने आपने लिए हैं, ये मखाने आप लोगों को गोले को ऊपर से काट के सारे मखाने आपको गोले के अंदर भर लेने हैं, ठीक है। गोले को ऊपर मतलब काट लोगे जब तो अंदर भर के आपको गोले को वापस से ढक देना है। जहाँ से आपने काटा है ऊपर से उसे पांच बार कलावे से बांध लेना। कलावे से बांधने के बाद इसको आपको एक तरफ कर देना है। अब जो आप रोटी बनाओगे उस रोटी में आपको थोड़ा सा गुड़ का एक डला ले लेना, रोटी में ही रखना है गुड़ का डला, ठीक है। और जो हल्दी है वो आप लोगों को लाल सिंदूर के साथ रखनी है और जो हरी इलायची है वो आप लोगों को गोले के साथ रखनी है। अभी सातों चीज़ लेके आप लोगों को कुछ नहीं करना, बस जैसे ही मान लो होली का दहन होता है, जैसे ही होली जलती है रात्रि बारह बजे, कहीं कहीं ऐसी जगह है जहाँ पे होली जल्दी जला देते हैं, तो आप कहीं भी जहाँ भी रहते हैं वहीं आपको इसका इस्तेमाल करना है। चाहे जल्दी जले चाहे देर में जले, कभी भी जले, लेकिन आपको ये महा उपाय करके अपने घर के सभी बंद रास्तों को खोलना है। और ये जो मौका है आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ये मौका ये दोबारा नहीं आएगा। अगर दोबारा आएगा तो नेक्स्ट साल आएगा, यानी अगली साल। तो आप इसको अभी इसी वक्त करो और इस मौके को बिल्कुल भी हाथ से मत जाने देना, नहीं तो बाद में आपको खुद पछतावा होगा। अगर आपके घर के सभी रास्ते बंद हैं, किसी ने मान लो बंद कर रखे हैं या कैसे भी बंद हों, वो तुरंत इस उपाय को करने से खुल जाएंगे। फिर आप खुद देखेंगे माँ काली का चमत्कार, आपके सभी कार्य कैसे धीरे धीरे करके सारे सफल होने लगेंगे। तो बस जैसे ही होली जलती है, चुपचाप से ये सात चीज़ें अपने साथ लेकर चले, ठीक है। सबसे पहले होलिका दहन में आपको गोला डालना है, जो आपने सूखा गोला लिया है।
जिसके अंदर आपने मखाने भरे हैं, ये आपको सबसे पहले होलिका दहन में डाल देना है। फिर उसके बाद आप लोगों को रोटी लेनी है। रोटी में जो आपने गुड़ रखा है वो गुड़ समेत आपको रोटी होलिका दहन में डाल देनी है। हरी इलायची डाल देनी है और जो हल्दी का टुकड़ा लिया है वो सिंदूर के साथ डालना है, ठीक है। सिंपल सा उपाय है, आप इसे आसानी से कर सकते हैं और अपने घर के सभी बंद रास्तों को खुद ही खोल सकते हैं। आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, ना किसी से पूछने की ज़रूरत है। आप खुद ही अपने हाथों से अपने घर के सभी बंद रास्तों को खुद खोलो, ठीक है। उसके बाद से क्या करना है, जब ये सारी चीज़ें आप वहाँ पर चढ़ा देंगे, मतलब होली में जब होली जलेगी तो वहाँ आप अग्नि में इसे डाल देंगे। तो आपको बस कुछ नहीं करना, हाथ जोड़ के धरती माता को चूम के बस यही बोलना है कि हे माता, मेरे घर के सभी बंद द्वारों को खोलिए, मेरे घर के रास्तों को इसी वक्त से खोलिए। जब भी मेरे घर में कोई शुभ कार्य हो तो माता कभी भी किसी भी तरह की रुकावट नहीं आनी चाहिए और इसी वक्त से मेरे घर के सभी रास्ते खुलने चाहिए, ठीक है। बस सिंपल तरीके से आपको माता को बता देना है और ये चीज़ें चढ़ाकर आप अपने घर के बंद रास्तों को खुद खोल सकते हैं। तो आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, जैसे जैसे मैंने बताया बस वैसे ही फॉलो करो। अगर आपको कुछ पूछना है मेरे से तो आप कमेंट करके मुझे पूछ सकते हो, मैं आपका जवाब ज़रूर दूंगी। अब हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव। माता काली बाबा भोलेनाथ आप सभी की सारी मनोकामना पूरी करें, खुश रहे आप और आप लोगों का परिवार। जय माता काली, हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय।